बिग स्क्रीन में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं शिल्पा शेटी के पती राज कुंद्रा के बारे में राज कुंद्रा ने अपने तलाग के 15 साल पहली बार इस बात पर खुल कर बात की है उन्होंने एक इंटर्व्यू में दावा किया है कि उन्होंने कवीता को शिल्पा शेटी की वज़े से तलाग नहीं दिया बलकि दोनों इसलिए अलग हुए क्योंकि कवीता के उनकी बहन के पती यानी उनकी जीजा के साल संबन थे पशूर बिजनेस्मेन और बॉलिवूड एक्टर्स शिल्पा शेटी के पती राज कुंदरा ने हाल ही में अपनी पहली पत्नी को लेकर कई चौकाने वाले खुलासे किये हैं शिल्पा शेटी के बर्थडे पर वारल हुई थ्रोबैक स्टोडी को देखने के बाद से राज कुंदरा काफी परशान थे जिसके बाद उन्होंने सालों बाद पहली पत्नी कवीता से तलाग की अपनी वज़़ साफ करने का फैसला लिया राज कुंदरा ने तलाग के 15 साल बाद पहली बार इस पर खुल कर बात किये हैं उन्होंने एक इंटरव्यू में दावा किया है कि उन्होंने कवीता को शिल्पा सेटी की वज़़़ से तलाग नहीं दिया बलकि दोनों इसलिए अलग हुए क्योंकि कवीता के उनकी बेहन के पती यानी उनकी जीजा से संबन थे राज कुंदरा ने हाल ही में पिंक कविला के साथ बाचीत में अपनी पोरु पत्मी को लेकर कई खुलासे किये हैं इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा मेरे पहरेंट्स और बहन एक ही घर में रहते थे मेरे जीजा भी हमारे साथ ही रहते थे वे भारत से यूके आये थे अपना काम जमाने के लिए मैं अक्सर काम के सिल्सले में बाहर जाता रहता था इस दोरान वह कभी था मेरे जीजा के काफी करीब आ गई थी दोनों अपना जादातर समय साथ ही बिताते थे मेरे परिवार के सदस्यों को ये बात अजीव लगती थी यहां तक कि मेरे ड्राइवर को भी लगा कि दोनों की बीच कुछ है लेकिन मुझे उस पर कभी शक नहीं हुआ मेरे जीजा वन्ष और मेरी पत्मी दोनों एक साथ ही बाहर जाते थे एक ही कमरे में घंटों बैठे रहते थे मेरी बहन ने इसे लेकर मुझे से बात चीथ की मुझे लगा कि उसे शक हुआ होगा मेरी बहन और जीजा वन्ष दोनों कुछ समय बाद भारत लोटा है क्योंकि उनके लिए यहां सभी के साथ एक ही घर में रहना असज हो रहाता घर के सभी लोगों को मेरी एक्स वाइफ और एक्स जीजा का घंटों साथ रहना खटक रहाता दोनों के जाने के बाद मुझे पता चला कि कविता प्रेगनेंट है राज कुंद्रा आगे कहते हैं डिलीवरी के बाद जब अजी वैबाहर करने लगी बातरूम जाती और घंटों बाहर नहीं निकलती हमें लगा डिलीवरी की वज़े से ऐसा होगा लेकिन एक दिन मेरी बेहन ने मुझे रोते हुए फोन किया और कहा कि वन शी के पास से एक दूसरा फोन मिला है जिस पर लंदन के नमबर से कॉल आते हैं मैंने नमबर लिया और उसका टावर चेक करवाया तो नमबर का सबसे नजदी की टावर मेरे घर के पास मिला मेरे होश ही उड़ गए मैं बात्रून गया और चेक किया तो कविता के कपड़ों से दूसरा मॉबाइल मिला जिससे मैसेज किये गए थे राजकुंद्रा के मताबिक उन्हें अपनी पहली पत्नी से जो धोपा मिला उसने उन्हें बुरी तरह से हिला दिया था उनका कहना है कि वे कभी उस दौर को नहीं भूल सकते इस घटना ने उन्हें बुरी तरह से हिला दिया था उनकी जिन्दगी काफी डिस्टब हो गई थी राजकुंद्रा ने यह बयान तब दिया जब उनकी पूर्व पत्नी कभीता का एक इंटर्व्यू बाइरल हो रहा है जिसमें उन्होंने अपने तलाग की वज़ा शिल्पा शिट्टी को बताया है सो गैस क्या क्याना है आपको राजकुंद्रा के बारे में प्लीज हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीगे और साथ साथ सब्सक्राइब करना ना बूले